दोस्तों स्वागत है आप सभी का Fantasy Inside के एक और नए प्रेडिक्शन वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं rcb vs csk के बीच में जो ipl 2024 का फर्स्ट मैच खेला जाएगा उसका ग्रैंड लीग टीम प्रेडिक्शन के बारे में। जी हाँ, इस वीडियो में मैं आप लोगों को ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से बताने वाला हूँ कौन कौन सा प्लेयर्स है जिनका सिलेक्शन बहुत लो है, थर्टी परसेंट से भी सिलेक्शन कम है, वो प्लेयर्स इस मैच में आप लोगों के लिए ट्रम्प कार्ड हो सकता है। एंड कौन कौन सा ऐसा प्लेयर्स है जिनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा हाई है, एट्टी परसेंट से भी ऊपर सिलेक्शन है, बट वो प्लेयर्स इस मैच में फ्लॉप जा सकते हैं। सो आप लोग सिंपली ग्रैंड लीग में उन प्लेयर्स को ड्रॉप करके बहुत इजीली इस मैच में नंबर वन रैंक ला सकते हो, या फिर नंबर वन से लेकर नंबर इलेवन रैंक तक आप लोगों को यहाँ पर वन करोड़ जीतने का मौका मिलेगा पहले सिर्फ फाइव मैचों में। तो ये बहुत अच्छा मौका है वन करोड़ विन करने का, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो ड्रीम इलेवन पर नंबर वन से लेकर नंबर इलेवन रैंक तक जो भी आएगा उसको एक करोड़ रुपये मिलेगा। सो अगर आप लोग भी पहले पाँच मैचों के अंदर एक करोड़ रुपये विन करना चाहते हो, जो कि बहुत ज़्यादा आसान है, क्योंकि नंबर इलेवन रैंक तक एक करोड़ मिलेगा एंड पाँच मैच मतलब फिफ्टी फाइव रैंक तक आप लोगों को यहाँ पर एक करोड़ रुपए मिल सकता है। सो बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है वन करोड़ विन करने का, क्योंकि पांच मैचों के बाद फिर से ड्रीम इलेवन इस कॉन्टेस्ट को कंटिन्यू करेगा या फिर इसको बंद कर देगा, कोई गारंटी नहीं है। सो पहले फाइव मैचों के लिए सिर्फ ये कॉन्टेस्ट होने वाला है। सो बहुत इंपॉर्टेंट होगा ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अगर आप लोग भी ग्रैंड लीग विन करना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक देखना। दोनों टीमों में टोटल बाईस खिलाड़ी में कौन सा ऐसा ग्यारह खिलाड़ी है जो इस मैच में ड्रीम टीम पर आ सकता है। बट सबसे पहले पिच रिपोर्ट इंपॉर्टेंट है, सो पिच रिपोर्ट देखेंगे, उसके बाद दोनों टीमों का प्लेइंग इलेवन देखेंगे, then हम लोग अपना ड्रीम इलेवन टीम क्रिएट करेंगे। सो चलिए सबसे पहले पिच रिपोर्ट देख लेते हैं। सो पिच की अगर बात करें दोस्तों, ये मैच खेला जाएगा चेन्नई के होम ग्राउंड यानी कि एम ए चिदम्बरम स्टेडियम पर। एंड इस ग्राउंड की आईपीएल की स्टैट की अगर बात करें, टोटल अभी तक एक सौ तीस मैचेस खेला जा चुका है इस ग्राउंड पर, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीमों ने उनहत्तर मैचेस को विन किया है एंड बैटिंग सेकंड करने वाली टीमों ने उनसठ मैचेस को विन किया है। सो दस मैचों का फर्क है, बट लास्ट फाइव मैचों में यहाँ पर तीन मैचों को बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीमों ने विन किया है। सो इस मैच में जो भी कैप्टन टॉस जीतेगा, टॉस जीत के यहाँ पर पहले बैटिंग करने का फैसला कर सकता है, क्योंकि सेकंड इनिंग्स में पिच स्लो हो जाता है एंड सेकंड इनिंग्स में स्पिनर के लिए ज़्यादा हेल्प रहता है। सो इस बात का आप लोग ध्यान रखना। Overall average first innings score one hundred fifty eight का है, हाईएस्ट टोटल है टू हंड्रेड फोर्टी सिक्स का। स्कोरिंग पैटर्न अगर आप लोग देखेंगे तो आप लोग देखो यहाँ पर ज़्यादातर लो स्कोरिंग मैचेस ही हुआ है। वन फिफ्टी से नीचे अभी तक फिफ्टी टाइम स्कोर हो चुका है। वन फिफ्टी से वन से लेकर वन सिक्सटी नाइन के बीच में फोर्टी टाइम एंड वन सेवेंटी से लेकर वन एटी नाइन के बीच में ट्वेंटी वन टाइम, वन नाइन्टी के अबव नाइनटीन टाइम स्कोर हुआ है। सो मेजोरिटी टाइम यहाँ पर लो स्कोरिंग मैच होता है, क्योंकि ये फास्ट मैच है एंड फ्रेश पिच है। सो यहाँ पर हाई स्कोरिंग मैचेस भी हो सकते हैं। वन सिक्सटी प्लस रन रन आप लोग यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्योंकि दोनों ही टीमों की बैटिंग काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। सो उसके अकॉर्डिंगली हमें स्ट्रेटेजिकली यहाँ पर टीम क्रिएट करना पड़ेगा ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में। आगे मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ किस तरीके से आप लोगों को कॉम्बिनेशन रखना होगा। सबसे पहले प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं, बट उससे पहले इस ग्राउंड पर जो लास्ट थ्री मैचेस खेला गया है उसका रिकॉर्ड देख लेते हैं। देखो लास्ट मैच यहाँ पर खेला गया था ट्वेंटी फोर्थ मई को, पिछले सीजन का मैच था, M I and Lucknow Super Giants के बीच में एलिमिनेटर मैच था।
उस मैच में अगर आप देखेंगे तो पेसर्स को ज़्यादा विकेट मिला है एंड स्पिनर को एक विकेट मिला है सिर्फ। एंड उससे पहले एक और मैच जो खेला गया था C S K and G T के बीच में, वो भी थोड़ा सा डिसेंट स्कोरिंग मैच था एंड उस मैच में भी टोटल डिफेंट हो गया था। उस मैच में भी पेसर्स को टेन विकेट, स्पिनर को मिला था सिक्स विकेट। सो लास्ट दो मैचों में देख सकते हो पेसर्स को ज़्यादा विकेट मिला है, बट यहाँ पर स्पिनर भी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। उससे पहले एक और मैच खेला गया था Kolkata Knight Riders and CSK के बीच में, वो थोड़ा सा लो स्कोरिंग मैच था एंड उस मैच में टोटल चेस हो गया था। ओवरऑल उस मैच में पेसर्स को फाइव विकेट, स्पिनर को मिला था फोर विकेट। तो ओवरऑल एक ये बैलेंस्ड पिच है, आप लोग एक डिसेंट स्कोर यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हो। उसके अकॉर्डिंग ही प्लान करके हमें टीम क्रिएट करना होगा। अभी टीम क्रिएट करेंगे, लेकिन उससे पहले प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं क्या प्लेइंग इलेवन हो सकता है दोनों ही टीमों का। सबसे पहले चेन्नई सुपर किंग्स की अगर बात करें तो डेफिनेटली ऋतुराज गायकवाड़ के साथ यहाँ पर राचिन रविंद्र ओपनिंग करने आ सकता है। Then number three Ajinkya Rahane, number four Daryl Mitchell, Shivam Dube, उसके बाद मोइन अली, महेंद्र सिंह धोनी, रविंद्र जडेजा, शार्दुल ठाकुर, दीपक चाहर एंड महेश तीक्षणा। सो ये हो सकता है चेन्नई सुपर किंग्स का प्लेइंग इलेवन। एंड इनका चार ओवरसीज प्लेयर की अगर बात करें तो Rachin Ravindra, Daryl Mitchell, Moeen Ali and Maheesh Theekshana, ये चार इनका ओवरसीज प्लेयर हो सकता है क्योंकि फोर प्लेयर्स ही अलाउ है एक टीम में ओवरसीज प्लेयर्स। एंड बैंगलोर की प्लेइंग इलेवन की अगर बात करें, विराट कोहली के साथ फैफ डुप्लेसी ओपनिंग करने आएगा, नंबर थ्री कैमरन ग्रीन खेल सकता है, नंबर फोर पर ग्लेन मैक्सवेल खेलेगा आपस, उसके बाद महिपाल लोमरोर या फिर रजत पाटीदार भी यहाँ पर खेल सकता है। Dinesh Karthik, S Prabhudessai, Karan Sharma, Vijay Kumar, Mohammed Siraj and Alzarri Joseph, ये हो सकता है दोस्तों रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर का पॉसिबल इलेवन। अब यहाँ पर एक दो चेंजेस डेफिनेटली होगा, जो भी चेंज होगा मैं आप लोगों को टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा। सो उसके लिए टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर लेना, टेलीग्राम का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पर दे दिया है। अब चलिए ड्रीम इलेवन के अंदर चलते हैं, वहाँ जाके हम लोग अपना ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन क्रिएट कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर कॉम्बिनेशन की बात करें ना, तो आप लोग यहाँ पर सेवन प्लस फोर का कॉम्बिनेशन या फिर सिक्स प्लस फाइव का कॉम्बिनेशन क्रिएट कर सकते हो। एंड अगर आप लोग चाहो तो एट प्लस थ्री का कॉम्बिनेशन भी क्रिएट कर सकते हो ग्रैंड लीग में। अभी सारे कॉम्बिनेशन हम लोग क्रिएट करेंगे। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर सिक्स प्लस फाइव का कॉम्बिनेशन क्रिएट करने वाले हैं जो कि एक सेफ टीम होगा। उसके बाद हम लोग अपना रिस्की टीम भी क्रिएट करने वाले हैं यहाँ पर। सबसे पहले देखो विकेट कीपिंग सेक्शन की अगर बात करें तो दो ऑप्शन है, महेंद्र सिंह धोनी एंड दिनेश कार्तिक, दोनों ही बहुत नीचे बैटिंग करने आएगा। महेंद्र सिंह धोनी ने रिसेंटली उतना अच्छा बैटिंग से परफॉर्मेंस नहीं किया है, तो दिनेश कार्तिक आप लोगों के लिए यहाँ पर एक अच्छा पिक हो सकता है। सो अभी मैं अपने टीम में यहाँ पर दिनेश कार्तिक को रखने वाला हूँ। एंड उसके बाद बैटिंग की अगर बात करें तो बैटिंग से देखो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन है। सबसे पहला नाम है ऋतुराज गायकवाड़, ओपनिंग करने आएगा, एट्टी परसेंट सिलेक्शन है, बैटिंग फास्ट में ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो अभी ऋतुराज गायकवाड़ को मैं अपनी टीम में रखूंगा, एट्टी सेवन परसेंट सिलेक्शन है, ये भी आप लोगों के लिए सेफ पिक होने वाला है। एंड चाहो तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो विराट कोहली को। सो विराट कोहली को मैं अपनी टीम में रखूंगा। एंड डैरेन मिचेल, ये काफ़ी ज़्यादा आप लोगों के लिए एक ट्रम्प पिक हो सकता है क्योंकि डैरेन मिचेल काफ़ी अच्छा बैट्समैन है एंड एक दो ओवर यहाँ पर बॉलिंग भी कर सकता है। सो डैरेन मिचेल आप लोगों को अपनी टीम में रखना होगा। एंड उसके बाद फैफ डुप्लेसी देख लो सेवेंटी सेवन परसेंट सिलेक्शन है, चाहो तो इसको भी ले सकते हो, बट मैं अभी ज़्यादा करके ऑलराउंडर एंड बॉलर्स के ऊपर फोकस करूंगा। सो अभी मैं फैफ डुप्लेसी को यहाँ से ड्रॉप कर रहा हूँ। शिवम दुबे है, इसको भी हम लोग ट्राई करने वाले हैं बाद में ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में। अभी इस टीम में कॉम्बिनेशन नहीं बन पा रहा है क्योंकि मैं अभी एक बैलेंस टीम क्रिएट कर रहा हूँ, तो इसमें शिवम दुबे एंड अजिंक्य रहाणे को मैं पिक नहीं करूँगा। उसके बाद ऑलराउंडर की अगर बात करें तो देखो रविंद्र जाडेजा को अपने टीम में रखेंगे, ग्लेन मैक्सवेल को रखेंगे एंड कैमरन ग्रीन को भी रखेंगे। उसके बाद रचिन रविंद्र है, 69% सिलेक्शन है, इसको भी हम लोग अपने टीम में रखने वाले हैं। ओपनिंग करने आएगा एंड एक से दो ओवर बॉलिंग भी कर सकता है, तो रचिन रविंद्र आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होगा। उसके बाद बॉलर्स की अगर बात करें तो देखो अभी मैं यहाँ पर चेन्नई की तरफ से दो बॉलर्स को लेने वाला हूँ एंड एक बॉलर्स लूँगा आरसीबी की तरफ से। सबसे पहले आरसीबी की तरफ से मैं लूँगा यहाँ पर मोहम्मद सिराज को एंड चेन्नई की तरफ से अगर बात करें तो मैं अभी दीपक चाहर को रखूँगा एंड एक ट्रम्प पिक में लेने वाला हूँ, वो होने वाला है रीच टॉपली। अगर खेलता है तो रीच टॉपली आप लोगों के लिए ट्रम्प पिक हो सकता है, बट अगर आप लोग चाहो तो यहाँ पर आलजारी जोसेफ को भी ले सकते हो, दोनों में से कोई एक ही खेलेगा। सो अभी मैं अपनी टीम में यहाँ पर रीच टॉपली को रखने वाला हूँ। And captain and vice captaincy की अगर बात करें तो इस कॉम्बिनेशन में मैं यहाँ पर कैप्टन करने वाला हूँ विराट कोहली को एंड वाइस कैप्टनसी की अगर बात करें तो वाइस कैप्टन करने वाला हूँ रविंद्र जाडेजा को। सो ये होने वाला है मेरा फर्स्ट ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन। देख लो एक और बार प्रीव्यू। विकेट कीपिंग में दिनेश कार्तिक को रखा है, बैटिंग में Ruturaj Gaikwad, Virat Kohli and Daryl Mitchell को पिक किया है। ऑलराउंडर में Ravindra Jadeja, Glenn Maxwell, Cameron Green and Rachin Ravindra को रखा है। बॉलिंग में Mohammed Siraj, Deepak Chahar and Reece Topley को पिक किया है। तो ये मेरा फर्स्ट कॉम्बिनेशन है ग्रैंड लीग का। उसके बाद सेकंड कॉम्बिनेशन की अगर बात करें तो देखो अभी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, ये मेरा सेकंड कॉम्बिनेशन है। देख लो ये भी काफ़ी बैलेंस्ड टीम है। सबसे पहले विकेट कीपिंग में मैंने फिर से दिनेश कार्तिक को रखा है, बैटिंग में इसमें Virat Kohli, Faf du Plessis, Daryl Mitchell and Ruturaj Gaikwad को रखा है। ऑलराउंडर में रविंद्र जाडेजा, ग्लेन मैक्सवेल, रचिन रविंद्र को पिक किया है। बॉलिंग में शार्दुल ठाकुर, मोहम्मद सिराज एंड महेश तीक्षणा को रखा है। तो ये थोड़ा सा यूनिक टीम है एंड इसमें मैंने कैप्टनसी दिया है ऋतुराज गायकवाड़ को एंड वाइस कैप्टनसी दिया है ग्लेन मैक्सवेल को। सो इस कॉम्बिनेशन में ये एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ कि जो भी टीम बैटिंग करेगा बैटिंग करके वन सिक्सटी रन यहाँ स्कोर कर सकता है एंड चेजिंग करने वाली टीम भी यहाँ पर 150 से लेकर या फिर टोटल को भी चेस कर सकता है। सो उसके अकॉर्डिंगली मैंने ये टीम क्रिएट किया है, बैट्समैन एंड ऑलराउंडर के ऊपर ज़्यादा फोकस किया है। सो ये मेरा सेकंड कॉम्बिनेशन है। उसके बाद थर्ड कॉम्बिनेशन की अगर बात करें तो देखो ये थर्ड कॉम्बिनेशन है, ये मैंने सीएसके के फेवर में क्रिएट किया है। सो ये भी काफ़ी यूनिक टीम है क्योंकि चेन्नई में सीएसके काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करता है। सो यहाँ पर चेन्नई की टीम डोमिनेट कर सकता है। देखो इसमें मैंने विकेट कीपिंग में फिर से दिनेश कार्तिक को रखा है एंड बैटिंग में से फाफ डुप्लेसी को पिक है। विराट कोहली को भी मैंने यहाँ पर ड्रॉप किया है इसमें टीम में क्योंकि सिलेक्शन हाई है। उसके बाद सीएसके की तरफ से डैरिल मिचेल को रखा है एंड शिवम दुबे को मैंने रखा है इस टीम में क्योंकि अगर चेन्नई फर्स्ट इनिंग्स में बैटिंग करता है तो शिवम दुबे इंपॉर्टेंट होगा। ऑलराउंडर में रविंद्र जाडेजा को रखा है, Glenn Maxwell and Moeen Ali को रखा है यहाँ पर मैंने फिर से सीएसके की तरफ से क्योंकि मोइन अली ने बेंगलोर के अगेंस्ट काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया। सो ये मेरा ट्रम्प पिक होगा। उसके बाद रचिन रविंद्र को रखा है, इसका मैंने कैप्टन किया है एंड कैमरन ग्रीन को पिक किया है। बॉलिंग में दीपक चाहर को रखा है एंड रिच टोपली को रखा है मैंने। दीपक चाहर को इसलिए रखा है क्योंकि पावर प्ले में बॉलिंग कराता है एंड विराट कोहली का विकेट यहाँ पर ले सकता है दीपक चाहर। सो इसीलिए मैंने दीपक चाहर को पिक किया है एंड विराट कोहली को इस टीम से ड्रॉप किया है। अगर आप लोग चाहो तो यहाँ पर विराट कोहली को पिक करके फाफ डुप्लेसी को भी ड्रॉप कर सकते हो या फिर आप कैमरन ग्रीन को ड्रॉप करके विराट कोहली को ले सकते हो, क्योंकि मैंने ये सीएसके के फेवर में किया है। सो मैंने विराट कोहली को इस टीम से ड्रॉप किया है एंड इस पर मैंने कैप्टन किया है रचिन रविंद्र को, वाइस कैप्टनसी किया है डैरियन मिचेल को। अगर आप लोग वाइस कैप्टनसी यहाँ पर फैफ डुप्लेसी को देना चाहते हो तो इसको भी दे सकते हो, या फिर अगर आप लोग बॉलिंग में दीपक चाहर को देना चाहते हो तो दीपक चाहर को भी दे सकते हो। सो ये है मेरा third combination. And fourth combination की अगर बात करें, ये मैंने थोड़ा सा यहाँ पर डिफरेंट किया है। यहाँ पर मैंने यहाँ पर मैंने आरसीबी के फेवर में टीम क्रिएट किया है, बट एक मैंने इंडिविजुअल प्लेयर्स रखा है सीएसके की तरफ से, वो है रचिन रविंद्र। ये मुझे लगता है काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं फर्स्ट मैच में। सो यहाँ पर देखो मैंने सीएसके की तरफ से विकेट में महेंद्र सिंह धोनी को पिक किया है एंड सीएसके के टॉप ऑर्डर को ड्रॉप किया है, ऋतुराज गायकवाड़ को भी ड्रॉप किया है एंड शिवम दुबे को भी मैंने इस टीम से ड्रॉप किया है। यहाँ पर मैंने रखा है अजिंक्य रहाणे को एंड डैरिन मिचेल को। सीएसके की तरफ से विराट कोहली को रखा है एंड रजत पाटीदार को रखा है। अगर आप लोग चाहो तो रजत पाटीदार को ड्रॉप करके ऐसे से प्लस फैफ डुप्लेसी को भी रख सकते हो। सो अगर आप लोग सेफ जाना चाहते हो तो फैफ डुप्लेसी को भी रख सकते हो, बट अभी मैंने रजत पाटीदार को रखा है क्योंकि मैंने फिर से दीपक चाहर को लिया है। सो दीपक चाहर यहाँ पर ओपनर्स को आउट कर सकता है, इसलिए मैंने फैफ डुप्लेसी को ड्रॉप किया है। ऑलराउंडर में देखेंगे तो ग्लेन मैक्सवेल है एंड कैमरन ग्रीन है। रविंद्र जाडेजा को मैंने इस टीम से ड्रॉप किया है। बॉलिंग में करण शर्मा को रखा है एंड अल्जरी जोसेफ को रखा है मैंने आरसीबी की तरफ से। अल्जरी जोसेफ को इसलिए रखा है क्योंकि पावर प्ले में बॉलिंग करेगा एंड वहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़ को आउट कर सकता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर अल्जरी जोसेफ को पिक किया है। करण शर्मा मिडिल ओवर्स में बॉलिंग करेगा, सो करण शर्मा को मैंने रखा है as a trump pick. And इस टीम में मैंने कैप्टन किया है देख लो रचिन रविंद्र को। तो रचिन रविंद्र यहाँ पर बॉलिंग एंड बैटिंग से अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है सीएसके की तरफ से। अगर आप लोग और भी सेफ जाना चाहते हो तो यहाँ से ग्लेन मैक्सवेल को कैप्टन कर सकते हो एंड विराट कोहली को वाइस कैप्टन कर सकते हो, या फिर कैमरन ग्रीन को भी आप लोग यहाँ पर कैप्टनसी एंड वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। तो ये है दोस्तों ग्रैंड लीग का मेरा फोर्थ कॉम्बिनेशन। अभी मैं और दो इससे तीन कॉम्बिनेशन क्रिएट करूंगा, वो मैं आप लोगों को टेलीग्राम पर दे दूंगा सारा अपडेट। एंड इस टीम में जो भी मैं चेंजेस करूंगा टॉस के बाद, प्लेइंग इलेवन के बाद, सब कुछ आप लोगों को मेरे टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिलेगा। सो अगर आपने अभी तक टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पर दे दिया है, टेलीग्राम चैनल को याद करके ज्वाइन कर लेना। एंड इस चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही grand league team prediction videos देखने के लिए।